Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए लेकर आई हूं आपकी क्लास class 12 की बुक अंतरा भाग दो का छठा अध्याय। छठा अध्याय है Vasant Aaya और todo. ये जो Vasant Aaya todo, ये दो कविताएं हैं। इन दोनों कविताओं को हमारे सम्मुख रखा है रघुवीर सहाय जी ने। रघुवीर सहाय जी ने ये दोनों ही कविताएं बिल्कुल अलग-अलग माध्यम से, जैसे कि नाम से पता चल रहा है Vasant Aaya, बसंत के मौसम के आगमन में किस तरीके की छटा बिखरती है ये बताया, लेकिन साथ ही आधुनिक समय में लोग बसंत को अब कैलेंडर से जानने लगे हैं, मौसम के हिसाब से नहीं जानते कि ये मौसम बदल रहा है तो बसंत आ रहा है, ऐसा नहीं। लोग कैलेंडर में देखते हैं कि बसंत का मौसम आ गया है, छुट्टी है भाई, आज बसंत पंचमी है इसलिए आज छुट्टी है, तो छुट्टी के हिसाब से जानते हैं कि आज बसंत की पंचमी है। उसी तरीके से जो वो लोग जानते हैं कि बसंत कैसे आता है, मौसम में क्या तब्दीलियां होती हैं, वो उनके लिए। उसी तरीके से दूसरी कविता जो है todo, यहाँ पर जो है पृथ्वी की उर्वरता को बढ़ाने के लिए हमें पृथ्वी के ऊपर जो पत्थर हैं उनको तोड़ना पड़ता है, पृथ्वी के हृदय को चीरना पड़ता है, तब कहीं जाके उसकी उर्वरता बढ़ती है और उसके अंदर से अंकुर फूटता है। तो उसी तरीके से हमारे अंदर मन में जो निस्तब्धता है, यानी कि जो निराशा है, जो बिल्कुल भी निढालपन होता है, हमें वो हटाना पड़ता है, तब कहीं जाके रचनात्मकता, आशाएं हमारे दिल के अंदर वास करती हैं। तो ये दोनों ही कविताएं चलिए हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम अर्थ को देखेंगे, लाइन वाइज हम अर्थ देखेंगे, फिर उसके बाद हम इसकी मूल भाव और व्याख्या को देखेंगे। सबसे पहले जो हमारे पास कविता आई है वो है Vasant Aaya. जैसे बहन दा कहती है ऐसे किसी बंगले के किसी तरु अशोक पर कोई चिड़िया कुहकी, चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए पाव तले, ऊंचे तरवर से गिरे बड़े बड़े पियारे पत्ते। कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवा आई फिरकी से आई चली गई। ऐसे फुटपाथ पर चलते चलते कल मैंने जाना कि Vasant Aaya. तो अब यहां पर क्या था, कवि सुबह टहलने के लिए निकले हैं, कहते ना सुबह वॉक होती है ना, मॉर्निंग वॉक, वो मॉर्निंग वॉक के लिए वो निकले हैं। तो उसी समय उनके साथ सामने क्या-क्या चीजें हुई। जैसे बहन दा कहती है ऐसे किसी बंगले से किसी तरु यानी अशोक पर कोई चिड़िया कूकी, यानी कि मैं टहल रहा था उसी समय चिड़िया के कूकने की आवाज आई, जैसे कोई छोटी सी बहन बोलती हो दा, दा मतलब होता है दादा, बड़े भाई को बोलते हैं ना दादा, तो वही बोला कि सुबह सुबह मैं टहल रहा था तो एक किसी बंगले पर अशोक का पेड़ था, उसके ऊपर से एक चिड़िया कूकी, जैसे कोई छोटी बहन बोल रही हो दादा।
चलती सड़क के किनारे लाल बजरी पर चुरमुराए ए तल, चुरमुराए पाव तले ऊंचे तरवर से गिरे बड़े बड़े प्यारे पत्ते। मतलब अब जब वो चल रहे थे तो सड़क के किनारे बजरी पड़ी होती है ना, छोटी छोटी जो पत्थर होते हैं, गिट्टियां होती हैं, वो पड़ी होती हैं। तो उन पत्थरों के ऊपर से जब गुजर रहे थे तो उनके ऊपर, पत्तों के ऊपर उनका पैर पड़ा। पत्तों, जब सूखे पत्तों के ऊपर जब पैर पड़ता है तो क्या होता है, चुरमुराने की आवाज आती है, चुरचुर होती है ना, आवाज आती है। तो वैसे ही उन पत्तों को चुरमुराने की आवाज आई। तो देखे थे वो पीले पीले सूखे सूखे पत्ते जो है वो पेड़ों से गिरे हुए नीचे पड़े थे। अब बसंत के आने से पहले पतझड़ आता है, ताकि जो पुराने पत्ते होते हैं वो पेड़ों से झड़ जाते हैं और तब कहीं जाके बसंत में नई कोपलें फूटती हैं। तो वही पुराने पत्ते गिरे, अब क्या है, मतलब अब बसंत आने वाला है। कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवा आई, फिरकी से आई चली गई। जैसे सुबह सुबह जब ठंडक का मौसम होता है, कोई स्त्री गर्म पानी से नहाकर आती है और आपके पास से गुजर जाए तो एक गर्म सी हवा लगती है। तो वैसी ही हवा एकदम से पास कवि के पास आकर उनको फिरकी लगाकर चली गई, अर्थात उनके आस पास घूम के वो गर्म सी हवा तुरंत चली गई। ऐसे फुटपाथ पर चलते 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 कल मैंने जाना कि बसंत आया। तो कवि कहते हैं कि ऐसे ही मैं कल सुबह सुबह फुटपाथ पर चल रहा था, तब मुझे समझ में आया कि बसंत आ गया है। और यह कैलेंडर से मालूम था, अमुक दिन अमुक बार मदन महीने की होवेगी पंचमी, दफ्तर में छुट्टी थी यह था प्रमाण। और कविताएं पढ़ते रहने से यह पता था कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल, आम बौर आवेंगे रंग रस गंध से लदे फंदे दूर से विदेश के, वे नंदन वन होवेंगे यशस्वी। तो अब इस पंक्तियों में क्या बोल रहे हैं कि जब घर में आकर कैलेंडर देखा तो मालूम हुआ कि माघ महीने की पंचमी को ही होती है बसंत पंचमी। बसंत पंचमी कब बनती है? माघ की पांचवी तारीख को। माघ महीना जहां से शुरू होता है वहां की पंचमी को बसंत पंचमी मनाई जाती है। तो दिया कि कैलेंडर में जाकर देखा कि अमुक अमुक दिन अमुक बार, यानी कि इस बार अमुक मतलब ना जाने किस तारीख, यानी तारीख नहीं दिया, इस दिन इस महीने की या माघ महीने की पंचमी को बसंत पंचमी मनाई जाएगी और उस दिन दफ्तर में छुट्टी होवेगी, यानी कि उस दिन ऑफिसों में छुट्टी रहेगी।
यह प्रमाण था कि अब बसंत आ गया है। और कविताएं पढ़ने रहने से, मतलब कविताएं मैं पढ़ता रहता था, इसलिए मुझे पता था कि बसंत पंचमी पर क्या-क्या होता है। क्या-क्या होता है कि दहर दहर दहकेंगे कहीं ढाक के जंगल। जो ढाक का पेड़ होता है उसके जंगल में बहुत ज्यादा गर्मी प्रतीत होती है बसंत के महीने से। आम में बौर आवेंगे, बसंत के महीने से ही क्या हो जाता है, आम में बौरें आनी शुरू हो जाती है। मतलब आम जो निकलता है उसका बीज फूट जाता है आम के पेड़ पर। रस ग, रंग रस गंध से लदे फंदे दूर विदेश से, मतलब आम की बौरें आएंगी तो कहीं और देशों में भी तो यही चीजें होंगी। तो इस तरीके से हर जगह से ऐसा ही मौसम प्रतीत होगा। और ये नंदन वन होंगे यशस्वी, और ये जो वन है ये सभी यशस्वी होने का मतलब क्या है, इन सभी में जीवन नया रूप लेगा, अर्थात सभी जगह कोपले फूटेंगी, रंग बिरंग के फूल खिलेंगे, भौरे उड़ेंगे, तितलियां उड़ेंगी, आसपास की हवा सुगंधित होगी। तो सभी ये वन जो हैं, जितने भी वन हैं, ये सभी बहुत ही प्राणप्रिय से हो जाएंगे। अब इस कविता का मूल भाव और व्याख्या देखेंगे। अच्छा, अभी कविता अब थोड़ी सी और है। मध-, मधुमस्त पिक भौर आदि अपना अपना कृतित्व अभ्यास करें करके दिखावेंगे, यही नहीं जाना था कि आज के नगण्य दिन जानूंगा, जैसे मैंने जाना कि Vasant Aaya. तो अब यहाँ अंतिम पंक्तियों में कवि ने क्या बोला है हमसे कि मधुमस्त पिक और भौरे, पिक मतलब क्या होता है आपकी कोयले, और भौरे यानी कि जो मंडराते रहते हैं, फूलों पे मंडराते हैं, तो ये अपना अपना कृतित्व करेंगे, अर्थात कृतित्व मतलब ये अपना अपना कार्य शुरू कर देंगे। इतने बढ़िया मौसम में ये क्या करते हैं, भौरे फूलों पे मंडराते हैं, कोयले गाना गाती हैं, तो ये सब अपने कार्य में लग जाएंगे। अभ्यास करके दिखावेंगे, मतलब अभ्यास करके दिखावे का मतलब ये सब अपना कार्य करेंगे और दिखाएंगे कि ये कितने सक्षम हैं, कितना ही अच्छा सुरीला गुंजन कर सकते हैं। यही नहीं जाना था कि आज के नगण्य दिन जानूंगा, जैसे मैंने जाना कि Vasant Aaya. वो नहीं जानते थे कि मैं इस तरीके से जानूंगा कि Vasant Aaya, अर्थात अब मैं मौसम के हिसाब से नहीं, कैलेंडर के हिसाब से जानूंगा कि बसंत आ गया है। अब इसकी व्याख्या को देखेंगे। मूल भाव है Vasant Aaya कविता में कवि ने आज के मनुष्य की आधुनिक जीवन शैली पर व्यंग्य किया है। मनुष्य का प्रकृति से रिश्ता टूट गया है। बसंत ऋतु का आना अब अनुभव करने के बजाय कैलेंडर से जाना जाता है।
व्याख्या बिंदु क्या है? बसंत के आगमन के विषय में कवि कहता है कि सुबह की सैर करते समय किसी बंगले के आगे लगे अशोक वृक्ष पर चिड़िया, कोई चिड़िया छोटी बहन की तरह चहचहाएगी तथा सड़क के किनारे पेड़ों के गिरे पीले सूखे पत्ते पैरों के नीचे चरमराने चरमराए तथा खिली हुई हवा फिरकी की तरह घूमती हुई गर्म पानी से नहाई हुई सी आए तो समझ लेना चाहिए कि बसंत आ गया है। कैलेंडर की तिथि देखकर तथा दफ्तर में छुट्टी होने के कारण बसंत पंचमी का प्रमाण मिल गया। इस कविता में कवि की चिंता है कि मनुष्य आधुनिकता एवं अति व्यस्तता के कारण प्रकृति और मौसम में आने वाले परिवर्तनों से अनभिज्ञ हो गया है। प्रकृति के सौंदर्य, हरियाली, पुष्प, कोयल, भौरे, रंग, रस, गंध, आम के बौर तथा ढाक के दहकते वन आदि से कटता जा रहा है। मतलब मनुष्य इतना बिजी हो गया है तो वो प्राकृतिक दृश्यों से, प्राकृतिक अनुभवों से कहीं बहुत दूर होता चला जा रहा है। उसके समझ में नहीं आ रहा है कि ये सब चीजें हमारे हमारे जीवन का अंग हैं, हमें इन्हें अपनाना है, इसी से हमारे जीवन में ये सब मधुरता भर पाएगी। तो अब इसके बाद हमारी शुरू होती है इसी पाठ में जो दूसरी कविता दी गई है, वो दूसरी कविता है तोड़ो। क्या है कविता? तोड़ो तोड़ो तोड़ो, ये पत्थर ये चट्टाने ये झूठे बंधन, ये झूठे बंधन टूटे तो भर धरती को हम जाने जाने। सुनते हैं मिट्टी में रस है जितने उगती दूब है, अपने मन के मैदानों पर व्यापी कैसी ऊब है, आधे आधे गाने। तोड़ो तोड़ो तोड़ो, तोड़ो का मतलब अर्थात ये है कि पृथ्वी के ऊपर उसको उर्वरा बनाने के लिए, यानी उसके अंदर की उर्वर शक्ति बढ़ाने के लिए उसके ऊपर जो पत्थर होते हैं उनको तोड़ के अलग किया जाता है। जितना भी बेकार का खर दूषण जितना भी होता है उसके अंदर की गंदगी को हटा दिया जाता है। तब क्या होता है, पृथ्वी उर्वरा बनती है, यानी कि उसके अंदर की उपजाऊ शक्ति बाहर आती है। तो क्या है कि बोल रहे हैं तोड़ो तोड़ो तोड़ो, ये पत्थर और ये चट्टाने तोड़ दो, ये झूठे बंधन टूटे, अर्थात ये जो हमारे दिल के अंदर जितनी निराशा, जितने ही सब क्या कहते हैं स्तब्धता, सारी चीजें व्याप्त हैं, इनको अपने दिल से हटा दो। क्यों? जिस तरीके से पृथ्वी में से जो पत्थर हैं निकाल दोगे, उनकी जितने भी बेकार चीजें हैं सब हटा दी जाएंगी, उसी तरह अपने मन से भी ये सारी चीजें निकाल दो। तो पृथ्वी को हम जाने, सुनते हैं मिट्टी में रस है जितनी उगती दूब है। तो वे कहते हैं तब हम पृथ्वी को जान पाएंगे, अर्थात जब उसके ऊपर के पत्थर को हम उठा, उठा हटा देंगे तब हम जान पाएंगे पृथ्वी को कि पृथ्वी के अंदर उतना ही रस है जो उसके ऊपर उगती हुई दूब है। दूब एक तरह की हरी घास होती है जो तीन मुखी होती है, तो वो क्या होती है? दूब बोलते हैं, घास हरी हरी होती है ना, तो वही जब हम तब हम जान पाएंगे पृथ्वी भी उतनी रसहीन है जितनी की दूब रसहीन होती है। तो रस पृथ्वी के अंदर है तो वो दूब के अंदर आता है और सभी के अंदर रस व्याप्त हो जाता है। अपने मन के मैदानों पर व्यापी कैसी ऊब है, आधे आधे ज्ञाने हैं। मतलब उसी तरीके से हमारे अंदर जितनी ऊब और खीज है उन सभी को जब हम निकाल देंगे तब हमारे अंदर जितने आधे आधे गाने चल रहे हैं तब हम उनको पूर्ण कर पाएंगे। आधे आधे गाने का तात्पर्य यहां पर यह है कि हम जब किसी चीज को करने का संकल्प लेते हैं तो हमारे अंदर की ऊब खीज हमको वो सारे कार्य पूर्ण नहीं करने देती, हमारे अंदर निराशा व्याप्त हो जाती। तो उन्होंने बोला कि वो ऊब खीज और वो सब निराशा को निकाल देंगे तो हमारे अंदर जो है वो नए विचार आएंगे, हम आकार देने लगेंगे उन चीजों को, हम बहुत ही ज्यादा प्रयोगवादी हो जाएंगे। तो इसलिए जिस तरीके से पृथ्वी के ऊपर, बंजर पृथ्वी के ऊपर जो पत्थर लगे होते हैं, बेकार के पेड़ लगे होते हैं, उनको जब हम हटा देंगे तब हम पृथ्वी के रस को पहचानते हैं कि उसके अंदर उतना ही रस है जैसा दूब के अंदर आता है रस। तो उसी तरीके से मन के अंदर जितनी भी चीजें हैं, जब हम उन चीजों को ऊब, खीज, नीरसता, निराशा, इन सबको हम हटा देंगे तब हम अपने मन के अंदर जो है अच्छी अच्छी चीजों को ला पाएंगे, आशा ला पाएंगे, प्रयोगवादी ला पाएंगे, हम सारी चीजों को अच्छी अच्छी चीजें अपने मन के अंदर जगह दे पाएंगे। आगे कविता है, तोड़ो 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 ये ऊसर बंजर तोड़ो, ये चरती परती तोड़ो, सब खेत बनाकर छोड़ो, मिट्टी में रस होगा ही जब वह परोसे की बीज को, हम इसको क्या कर डालें इन इस अपने मन की खीज को, गोड़ो गोड़ो गोड़ो। तो यहाँ क्या है, तोड़ दो, उसके अंदर की जितनी भी ऊसर और बंजर चीजें हैं वो सब निकाल के उसको तोड़ दो। तोड़ बनकर चरती परती, चरती परती मतलब जितने भी खरपत्तर होते हैं, यानी बेकार के जो सूखे सूखे पेड़ उगे होते हैं, इन सभी चरपत्ती को जो है तोड़ दो, हटा दो, सबको खेत बना दो, पूरी पृथ्वी को खेत बना दो, उसके ऊपर जितनी भी फालतू की चीजें हैं सबको हटा दो और उस पृथ्वी को खेत बना दो। मिट्टी में रस होगा तभी वह, जब मिट्टी में, मिट्टी में जब जब सारी चीजें हम हटा देंगे तभी तो मिट्टी का रस बीज के रूप में बाहर निकल पाएगा, तभी मिट्टी जो है वो उर्वर बन पाएगी। हम इसको क्या कर डालें इस अपनी मन की खीज को, मतलब अर्थात हमारे हमारे मन के अंदर भी जो खीज है इसको भी हमें इसी तरह निकालना है। अर्थात गोड़ो गोड़ो, यानी गोड़ो का मतलब होता है गुड़ाई करना, जैसे गमले में होता है, आप कहीं पे क्यारियों में होता है, जब तक हम उसकी गुड़ाई नहीं करते तब तक उसके अंदर अच्छे से ऑक्सीजन नहीं जाती, पानी नहीं जाता, तो तब तक वो बीज अच्छे से निकलकर बाहर नहीं आता। तो उसी तरीके से उन्होंने बोला गोड़ो गोड़ो अर्थात अपने मन का मंथन करो और अपने मन से जितनी भी निराशा खींच उब है उसको निकाल दो और अपने मन को आशावादी बनाओ ताकि उसके अंदर से अच्छी अच्छी चीजें निकल सके। तो इस तरीके से ये कविता का यहाँ अंत हुआ। तो पहले हम मूल भाव देखेंगे और उसके बाद इसकी व्याख्या। मूल भाव तोड़ो उद्घोष कविता है, मतलब यहाँ पर आपको उद्घोष किया जा रहा है, आपको बोला जा रहा है कि आप ऐसा कार्य करिए। इसमें कवि सृजन हेतु भूमि को तैयार करने के लिए चट्टाने, ऊसर और बंजर को तोड़ने का आह्वान करता है। मन के भीतर की ऊब भी सृजन में बाधक है, मतलब ऊब जाना किसी चीज से, तो सृजन मतलब अच्छा नया कार्य करने में हमेशा वो रोकती है। कवि उसे भी दूर करने की बात करता है। व्याख्या बिंदु, चरती परती धरती की उर्वरा उर्वरा, उर, उर्वरा उबरा बनाने के लिए पत्थर, उर्वरा मतलब बंजर को जो उर्वरा यानी कि जो आपको सारी चीजें हरियाली वगैरह दे, उर्वरा उसकी बना दे, उसको पोषक बना दे। पत्थर चट्टाने बंजर ऊसर को तोड़ना पड़ता है, यानी कि उसके ऊपर की सभी खराब चीजों को हटाना पड़ता है, जिसमें चरती पत्ती ये आपकी चट्टाने ये सभी चीजें हैं। इसी प्रकार मन में व्याप्त ऊब और खींच को तोड़ना पड़ता है। धरती में पत्थर और चट्टान तथा मन के भीतर ऊब और उदासी सृजन में बाधक है। सृजन मतलब कोई नए कार्य करने में हमेशा बाधक होती है। धरती को खेती योग्य बनाने के लिए खोदने, पाटने, गुड़ाई, बुआई करने की आवश्यकता पड़ती है। करते हैं ना, उसमें गुड़ाई करते हैं, सिंचाई करते हैं, बुआई करते हैं, तब वो कहीं जाके धरती में से बीज निकलता है। इसी तरह मन में व्याप्त खींच को बाहर निकालने पर सृजन होगा, यानी कि जब हम अपनी खींच और रूप को निकाल देंगे तभी हम नए कार्यों को करने के लिए सक्षम हो पाएंगे। मन की ऊब और खींच रचनात्मकता में बाधक है। रचनात्मकता मतलब किसी भी नए कार्य को नए तरीके से करने या सोचने में हमेशा बाधा डालती है मन की ऊब और खींच। इस कविता के माध्यम से कवि विध्वंस के लिए नहीं, सृजन के लिए प्रेरित कर रहा है। वह मानव मन की खींच और ऊब को उसके मन से निकालकर नए सृजन के लिए तैयार करना चाहता है। मतलब उसके मन में जितनी भी गलत चीजें हैं वो उन सभी को निकालकर नई चीजों को व्याप्त करना चाहता है। खराब चीजों को हटाकर वो चाहता क्या है, वो नए नए विचारों को अपने मन में लेकर आए। तो इस तरीके से इस पाठ के सभी व्याख्याओं को हमने दोनों दोनों ही कविताओं की व्याख्या आपको समझाई। तो ये हम वीडियो हमने यहाँ पर आपको पूरा खत्म करके अच्छे से बताया। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है आपके साथ में कि आपने ये वीडियो तो देख लिया, अब इसके प्रश्न उत्तर हम कहाँ देखें या इससे पहले वाले वीडियोस को हम कहाँ, चैप्टर्स को हम कहाँ देखें या आगे वाले कहाँ से देखें, तो बिल्कुल मत परेशान होइए उसके लिए। उसके लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है हमारी वेबसाइट magnetsbrain.com पे। जब आप वहां पर जाएंगे तो वहां देखेंगे आप कि वहां पर जो है आपके सामने क्लास फर्स्ट से लेकर 12th तक के सारे जो है क्लासेस होंगे। आपको बस आपकी क्लास सेलेक्ट करनी है। जैसे ही आप क्लास सेलेक्ट करेंगे आपके सामने क्या आ जाएगा, आपका सारे सब्जेक्ट आ जाएंगे। उन सब्जेक्ट को सेलेक्ट करिए जिसमें भी आपको डाउट है। सब्जेक्ट सेलेक्ट करते ही आपके सामने उस सब्जेक्ट से रिलेटेड सारे टॉपिक्स आ जाएंगे, मतलब जितने भी चैप्टर्स हैं वो सभी आ जाएंगे। चैप्टर ओपन करेंगे तो उस चैप्टर के अंदर जितने टॉपिक्स पढ़ाए गए हैं आप उनको देख लीजिए। तो उन टॉपिक को क्लिक करेंगे, आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो स्टार्ट करते ही आपको करना क्या है, बस उस वीडियो को देखिए और अपने सारे डाउट्स क्लियर करिए। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.